आपके पास vivo v40 या 40 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप नेटवर्क प्रॉब्लम कैसे फिक्स कर सकते हैं। नेटवर्क रीसेट करने के लिए सेटिंग पे जाएंगे और इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, सिस्टम के ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे आपको रीसेट ऑप्शन देखने को मिल जाता है, क्लिक कर लेंगे। Reset wifi, mobile data and Bluetooth का एक ऑप्शन मिलेगा, क्लिक कर लेंगे और इसको आप यहाँ पे रीसेट सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। जो भी आपके फ़ोन का लॉक है वो एंटर कर देंगे। तो यहाँ पे इस टाइप से ऑप्शन आएगा, एक बार और क्लिक कर लेंगे। ये रीसेट हो रहा है, रीसेट हो चुका है, बैक कर लेंगे। अच्छा, यहाँ पे ना अगर इस पे क्लिक करने पे सिम वन सिम टू का ऑप्शन आए तो आप दोनों सिम को बारी बारी से रीसेट कर लेना, ठीक है। अगर दो सिम लगी है तो। अभी मेरे फ़ोन में सिम नहीं लगी है, इस वजह से ऑप्शन नहीं आ रहा और ये वाली सिम बंद है। तो ये सिम वन सिम टू इसलिए बता रही हूँ क्योंकि इंटरनेट अगर आपका काम नहीं कर रहा, आप कहीं गए हो रोमिंग में या कहीं पे भी इंटरनेट प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा तो रीसेट करने की ज़रूरत पड़ती है, या फिर वाईफाई या फिर bluetooth, क्योंकि तीनों से इंटरनेट चलता है, इस वजह से ये तीनों ऑप्शन मिलते हैं आपको। बाकी आपको यहाँ पे स्क्रीन पे स्लाइड डाउन करना है, एरोप्लेन मोड को ऑन करना है और एक बार बंद करना है। इस एरोप्लेन मोड से चीज़ ये होती है कि कहीं पे भी नेटवर्क जाम की प्रॉब्लम आती है ना, जिससे इंटरनेट में बाधा आती है, आपके नेटवर्क में प्रॉब्लम आती है, तो वो फिक्स हो जाता है। इसको एक बार ऑन ऑफ कर लेना, ठीक है। तो जो भी आपकी कॉल ड्रॉप और ये इंटरनेट की प्रॉब्लम वो फिक्स हो जाती है। ऐसे करके नेटवर्क सेटिंग कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।